jodhpur में स्थित rai ka bagh palace एक रमणीय और आकर्षक भवन है, जिसकी भव्यता और वास्तुकला किसी समय देखने लायक थी। rai ka bagh palace का निर्माण सन एक हज़ार छह सौ तिरसठ से चौंसठ में महाराजा जसवंत सिंह प्रथम की हाड़ी रानी जसरंग दे ने करवाया था। चार दीवारी में एक सुंदर बाग का निर्माण करवाया गया। बाग के पास एक तालाब बनवाया, जिसका नाम आशानाडा रखा। jodhpur से बाहर जाते समय राजाओं का पहला पड़ाव यहीं पर होता था तथा jodhpur में आने वाले खास मेहमानों को भी यहीं ठहराया जाता था। यह स्थान महाराजा जसवंत सिंह जी द्वितीय को बहुत पसंद था, इसलिए उन्होंने बाद में इसे अपना स्थायी निवास बना लिया। सन 1881 से पहले तक जसवंत सिंह जी द्वितीय ने पैलेस में एक अष्टफलू महल का निर्माण करवाया था। 1883 में जब स्वामी दयानंद सरस्वती का आगमन jodhpur में हुआ था, तब उन्हें इसी महल में ठहराया गया था और यहीं पर वो आम जनता और राज परिवार के लोगों को अपने प्रवचन देते थे।